How cells harvest energy, substrate level phosphorylation. First the contents, synthesis of ATP, substrate level phosphorylation and the examples of substrate level phosphorylations. So first the synthesis of ATP. Students, अगर हम बात करें सेल्स के अंदर जो एटीपी सिंथेसिस है वो बेसिकली एडीपी से आगे एटीपी बनेगा, यानी कि एडीपी मॉलिक्यूल जो एडिनोसिन डाइफॉस्फेट के साथ जब एक और फास्फेट ग्रुप आकर अटैच होगा तो it will be converted into ATP. So animals के अंदर एटीपी को सिंथेसाइज करने के लिए there are two methods, one is the substrate level phosphorylation and the other one is the chemiosmosis. अच्छा, एडीपी के साथ जब फास्फेट ग्रुप हम ऐड अप कर रहे हैं, अक्सर हम इसको पीआई इनऑर्गेनिक फास्फेट लिखा था या सिंपल हम फास्फेट लिखते हैं, तो इसको कहेंगे कि एडीपी की फास्फोरिलेशन हो रही है। तो एडीपी की फास्फोरिलेशन होगी तो इसे एटीपी सिंथेसाइज होगी। अब एडीपी की फास्फोरिलेशन के डिफरेंट मेथड्स हैं, जैसे अभी दोनों लिस्ट किए हुए सबस्ट्रेट लेवल हो सक मेथड हो सकता है या फिर उसका केमियोस्मोसिस मेथड हो सकता है। Substrate level phosphorylation, अच्छा इसका सिंपल वे में अगर आपको यूँ समझाऊँ तो सबस्ट्रेट लेवल फास्फोरिलेशन का मतलब ये है कि एक सबस्ट्रेट के साथ फास्फेट ग्रुप ऑलरेडी अटैच है और उस सबस्ट्रेट के साथ फास्फेट ग्रुप को रिमूव करके उतार कर जब हम एडीपी के साथ अटैच कर देते हैं तो इसका मतलब इसको जो है वो ADP will be converted to ATP. अब एक सबस्ट्रेट से फास्फेट ग्रुप उतर कर दूसरे सबस्ट्रेट के साथ अटैच हुआ है तो इसको हम क्या कहेंगे, it is the substrate level phosphorylation है, यानी simply phosphate group is being transferred from one substrate to the other. अब एक सबस्ट्रेट जो है वो डेफिनेटली एडीपी है और दूसरी सबस्ट्रेट वो है जिसके साथ फास्फेट ग्रुप अटैच है। जिस ग्रुप से यानी कि फास्फेट ग्रुप जहाँ से ट्रांसफ़र किया जाएगा वो आमतौर पर हाई एनर्जी मालिक्यूल्स होते हैं, तो यानी वो हाई एनर्जी मालिक्यूल्स हैं, इस वजह से वो आराम से अपना फास्फेट ग्रुप जब वो ट्रांसफ़र करवा देते हैं। जो हाई एनर्जी मालिक्यूल्स होते हैं they are unstable. तो सबस्ट्रेट फास्फोर लेवल फास्फोरिलेशन में एटीपी इटसेल्फ एक अनस्टेबल मालिक्यूल है, लेकिन जिस ग्रुप से इसको फास्फेट ग्रुप ट्रांसफ़र होगा वो इससे भी ज़्यादा अनस्टेबल मालिक्यूल होगा। ठीक, अब सबस्ट्रेट लेवल फास्फोरिलेशन की करेक्टरिस्टिक या एक खूबी ये भी है कि basically they are highly exergonic, यानी जब सब फास्फेट ग्रुप ट्रांसफ़र किया जाएगा तो इस दौरान बहुत सारी एनर्जी जो है वो रिलीज़ होगी। फास्फेट अगर हम सबस्ट्रेट लेवल फास्फोरिलेशन को देखते हैं तो it is one of the primitive method of ATP synthesis. Primitive method क्या लें या फंडामेंटल मेथड क्या लें कि ये बहुत सिंपल जो या शुरू के जो मेथड्स हैं एटीपी सिंथेसिस के उनमें शामिल है। Why we are saying it is fundamental method? हम इसको फंडामेंटल मेथड इसलिए कह रहे हैं कि जो डिफरेंट एविडेंसेस हैं वो ये शो करते हैं कि एटीपी सिंथेसिस का जो ये मेथड है, यानी सबस्ट्रेट लेवल वाला मेथड जो है, ये लाइफ इवॉल्व होते वक्त मौजूद था।
उसकी चंद एक जो एविडेंसेस हैं वो ये है कि तमाम एनिमल्स के अंदर अगर हम देखें they use carbohydrate as their energy source. अपने फूड के तौर पर मेन जो एनर्जी सोर्स है वो हमारा क्या है, कार्बोहाइड्रेट है। और कार्बोहाइड्रेट जब भी यूज़ होता है तो उसमें substrate level phosphorylation होती है। इस तरह से दूसरा एविडेंस ये है कि substrate level phosphorylation तमाम एनिमल्स के अंदर ये मेथड मौजूद है, चाहे वो इनवर्टिब्रेट है, यूनिसेलुलर है या मल्टी सेलुलर है, तमाम के अंदर जब वो substrate level phosphorylation का मेथड मौजूद है। ये शो कर रहा है कि ये बहुत प्रिमिटिव मेथड है, बहुत सिंपल या शुरू का मेथड है ये एटीपी सिंथेसिस का। और इसके अलावा अगर हम देखें तो जितने भी एटीपी सिंथेसिस के मेथड्स हैं जिसमें substrate level है, केमियोस्मोसिस है या इवन फोटोसिंथेसिस के दौरान भी केमियोस्मोसिस इन्वॉल्व है, तो different methods of ATP synthesis में जो सबसे सिंपलेस्ट मेथड है वो substrate level phosphorylation ही है। इस बेस के ऊपर हम कहते हैं कि substrate level phosphorylation is the simplest one, सबसे सिंपलेस्ट मेथड है एटीपी सिंथेसिस का और सबसे प्रिमिटिव है, यानी सबसे पुराना मेथड है एटीपी सिंथेसिस का। Here we have examples of substrate level phosphorylation. ये जो आपको डायग्राम में सामने दिखा रहा हूँ ये बेसिक ग्लाइकोलिसिस है। ग्लाइकोलिसिस का सेकंड फेज जिसमें ग्लिसरल्डिहाइड थ्री फास्फेट से वन थ्री बिस फास्फोग्लिसरेट बनेगा। अब वन थ्री बिस फास्फोग्लिसरेट से क्या बनता है, थ्री फास्फोग्लिसरिक एसिड बनेगा। वन थ्री बिस फास्फोग्लिसरिक ग्लिसरेट से थ्री फास्फोग्लिसरिक एसिड बनने के दौरान आप देख रहे हैं कि एक फास्फेट ग्रुप जो है वो वन थ्री बिस फास्फोग्लिसरेट से वो एडीपी को ट्रांसफ़र हो रहा है और एटीपी सिंथेसाइज हो रही है। अब इस रिएक्शन में ये जो एडीपी है, अब ये जो एडीपी का मॉलिक्यूल है इसको फास्फेट ग्रुप आ रहा है सबस्ट्रेट मॉलिक्यूल से, तो इस वजह से हम यानी सबस्ट्रेट अपना फास्फेट ग्रुप डोनेट कर रहा है एडीपी को, जिससे क्या बन रही है, एटीपी बन रही है। तो this is substrate level phosphorylation. अच्छा, सेकेंड एग्जांपल भी इसी, अगर हम ग्लाइकोलिसिस के एंड देखते हैं तो ग्लाइकोलिसिस के आखिरी रिएक्शन में फास्फोइनोल पाइरुवेट जो है it is converted into pyruvate. अब जो फास्फोइनोल पाइरुवेट है इसमें आप देख रहे हैं कार्बन नंबर टू के ऊपर फास्फेट ग्रुप मौजूद है। जब फास्फोइनोल पाइरुवेट से पाइरुवेट बनेगा तो ये कार्बन नंबर टू के ऊपर, ये ब्लैक कलर में बेसिकली यार कार्बन एटम्स, तो कार्बन नंबर टू के ऊपर जो फास्फेट ग्रुप है it is donated to ADP molecule. ये एडीपी को डोनेट कर दिया जाता है, जिससे क्या सिंथेसिस होगी, एटीपी सिंथेसाइज हो जाएगी। तो ये दोनों एग्जांपल्स हमारे पास जो हैं they are actually the substrate level phosphorylation. अगर आप यहाँ देखें glycolysis is present in every living organism. Her living organism के अंदर ग्लाइकोलिसिस मौजूद है, चाहे वो बैक्टीरिया है, प्लांट है, एनिमल है या फंजाई है। तमाम लिविंग ऑर्गेनिज्म के अंदर ग्लाइकोलिसिस मौजूद है और तमाम ग्लाइकोलिसिस स्टेप के अंदर substrate level phosphorylation हो रही है। तो इसका सिंपल मतलब ये हुआ, every living organism has substrate level phosphorylation method.